Popular TV show Tarak Mehta ka Ooltah Chashmah के फैंस को इस हफ़्ते एक और झटका लग सकता है। शो में अब्दुल का किरदार निभाने वाले अभिनेता शरद सांकला के अचानक गायब होने से चर्चाएँ शुरू हो गई हैं। क्या शरद सांकला ने भी शो को अलविदा कह दिया है? आइए जानते हैं इस पर क्या अपडेट्स हैं। हालाँकि, शो से शरद सांकला को रिप्लेस किए जाने की कोई आधिकारिक पुष्टि नहीं हुई है। मगर गपशप का बाज़ार गर्म है कि शरद ने मई में ही शो छोड़ दिया था। यह जानकारी अभी सिर्फ़ अफवाहों पर आधारित है और किसी पुख्ता सबूत के बिना इसे सच मानना मुश्किल है। शरद सांकला, जिन्होंने शो के शुरुआती दिनों से ही अब्दुल का किरदार निभाया है, ने हाल ही में टीम के साथ सफलता का जश्न भी मनाया और अपने जन्मदिन को सेट पर सेलिब्रेट किया। शरद सांकला का सफ़र बेहद प्रेरणादायक है। शुरुआत में उन्हें प्रतिदिन सिर्फ़ पचास रुपए मिलते थे, लेकिन कड़ी मेहनत और समर्पण से उन्होंने अपनी एक अलग पहचान बनाई। आज वह मुंबई में दो रेस्तरां के मालिक भी हैं और यह सब उनके अभिनय करियर की बदौलत हुआ है। शो में अभी तक अब्दुल के किरदार को चार एपिसोड से छुआ गया है। कहानी के अनुसार शनिवार से अब्दुल का फ़ोन बंद है और उसने अपनी दुकान भी नहीं खोली। इसके चलते गोकुलधाम सोसाइटी के सदस्य परेशान हो गए हैं। उन्होंने अब्दुल की गुमशुदगी के बारे में चालू पांडे से भी मदद मांगी है, लेकिन उनकी वापसी पर अब भी शक बरकरार है। अब्दुल के भविष्य को लेकर शो में अभी तक कोई स्पष्टता नहीं है, लेकिन शरद सांकला की इंस्टाग्राम प्रोफ़ाइल पर उनकी हालिया पोस्ट से संकेत मिलता है कि उन्हें शो छोड़ने में कोई दिक्कत नहीं है और शायद वह शो में अब्दुल का किरदार निभाना जारी रख सकते हैं। कुल मिलाकर, तारक मेहता का उल्टा चश्मा के फैंस के लिए अब्दुल का भविष्य अभी भी सवालों के घेरे में है। उम्मीद है कि जल्द ही सब कुछ साफ़ हो जाएगा और शो के प्रशंसकों को उनके पसंदीदा किरदारों का भरपूर मनोरंजन मिलता रहेगा। इस पूरी खबर पर आपकी क्या राय है, हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा। फ़िलहाल के लिए बस इतना ही, एक बार फिर लौटेंगे एक नई अपडेट के साथ।